हाय हेलो दोस्तों, नमस्कार। आशा करता हूँ आप सब लोग अच्छे होंगे। आज हम बात करेंगे PS one Ponniyin Selvan part one movie के बारे में। तो चलिए दोस्तों वीडियो को शुरू करते हैं। पोन्नियिन सेल्वन पार्ट वन का टीजर हो चुका है release. Oh another blockbuster movie after Baahubali two. अगर हम बॉक्स ऑफिस कलेक्शन बात करें, बाहुबली 1800 करोड़, दंगल 2000 करोड़, केजीएफ 1250 करोड़। मुझे लगता है ये मूवी दंगल मूवी का रिकॉर्ड तोड़ेगी। मणिरत्नम सर की डायरेक्शन, ए आर रहमान सर की म्यूजिक पूरा दिल और दिमाग को हिला दे रहा है। चियान विक्रम और ऐश्वर्या राय बच्चन की एक्टिंग अभी से ही फैंस के दिलों में आग लगाना शुरू कर दिया। पी एस वन टीजर देखते हैं तो लगता है इसके सामने जो भी फिल्म रिलीज होगी पूरी तरह पिट जाएगी, क्योंकि टीजर में इतना दम है तो ट्रेलर तो बाकी है मेरे दोस्त। टीजर में थोड़ा भी स्टोरी रिवील नहीं किया गया है। ये एक पान इंडिया फिल्म है और जबरदस्त एक्शन फाइटिंग, बड़े-बड़े हाथी घोड़े और दमदार वीएफएक्स देखने को मिलेगी। हाँ, थोड़ा बहुत बाहुबली मूवी का फीलिंग्स हमको देखने को मिलेगी, लेकिन बाहुबली कहानी से ये मूवी की कहानी बिल्कुल नया और अलग है। पी एस वन का टीजर 8 जुलाई को लॉन्च कर दिया गया है और भारतीय सिनेमा की दूसरी सबसे महंगी और बड़ी फिल्म होने वाली है। इस फिल्म में चोला साम्राज्य के बारे में बताया गया है, जिनका साउथ इंडिया में मुगल के पहले राज चलता था। पोन्नियिन सेल्वन तमिल की एक क्लासिक नॉवेल है जिसे Kalki Krishnamurthy ने साल 1950 में लिखा था और पोन्नियिन सेल्वन के नाम से मैगजीन छपती थी। हर हफ्ते कहानी का एक हिस्सा पब्लिश होता था। इसकी स्टोरी काफी बड़ी थी। साल 1950 से उन्नीस सौ चौवन तक हर हफ्ते पोन्नियिन सेल्वन की कहानी प्रकाशित हुई थी। इस मैगजीन के पूरे पेजेस को मिला दे तो ये 2210 पेजेस में लिखी गई थी। इस फिल्म को तमिल, तेलुगु, मलयालम, कन्नड़ और हिंदी में रिलीज किया जाएगा और फिल्म रिलीज हो रही है 30 सितंबर 2022। वीडियो कैसा लगा कमेंट जरूर करें और सब्सक्राइब करना ना भूलें। मिलता हूँ नेक्स्ट वीडियो में। धन्यवाद।